Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज की इस वीडियो में आपको नई बाइक और scooter के खरीदने को लेकर कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताऊंगा। लेकिन टॉपिक में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि आज के इस वीडियो के साथ चैनल पे टोटल 600 वीडियोस कंप्लीट हो गए हैं। तो आप सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। इसी तरह से आप चैनल को सपोर्ट करते रहे और आगे भी मैं आप लोगों के लिए बेहतरीन वीडियो बनाते रहूंगा। फ्रेंड्स, आज के इस मौके पर मैं आप लोगों से एक बहुत छोटी सी गुजारिश करूंगा, बहुत छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा। Instagram में आपको MECHANICAL TECH HINDI के नाम से ही इस चैनल का ऑफिशियल अकाउंट मिल जाएगा। तो आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि जिस तरह से आपने यूट्यूब में चैनल को सपोर्ट किया है उसी तरह से आप Instagram में भी सपोर्ट करें और Instagram में चैनल को फॉलो जरूर से कर ले। Instagram का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। साथ ही अगर आपका कोई भी डाउट हो, कोई भी सजेशन हो, तो आप कुछ भी जानना चाहते हो तो आप सीधा मुझे Instagram में मैसेज भी कर सकते हो। तो प्लीज चैनल को Instagram में फॉलो जरूर से कर ले। अब फ्रेंड्स देखिए, आज के टॉपिक की बात करें तो मैं आपको बता दूं कि जब भी हम कोई नई बाइक या scooter खरीदने के लिए शोरूम जाते हैं तो कुछ कुछ शोरूम वाले जो customer है उनके जानकार नहीं होने का फायदा उठाते हैं और बाइक या scooter को बेचते समय customer को कुछ ऐसे accessories है, कुछ ऐसे पॉलिसीज है जो ये बोलकर बेच देते हैं कि अगर आपको नई बाइक या scooter लेनी है तो आपको इन accessories को भी लेना पड़ेगा, आपको इन पॉलिसीज को भी लेना पड़ेगा। और कुछ customer है जो कि जानकारी के अभाव में उन accessories और पॉलिसीज को खरीद भी लेते हैं। अब अगर accessories की बात करें तो मैं आपको बता दूं कि इनमें आता है helmet, crash guard, engine guard, mud flap, mud guard, cleaning kit, polish, hand guard, lever guard. और अगर हम लोग पॉलिसीज की बात करें तो सबसे ज्यादा तो जो एक्सटेंडेड वारंटी है वो बेचा जाता है। इसके साथ ही जो बाइक या scooter का सर्विस रिलेटेड जो एएमसी होता है, जो एनुअल मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट होता है, वो भी अक्सर customer को ये बोल के बेच दिया जाता है कि आपको इसे लेना ही पड़ेगा। मैं आपको बहुत ही क्लियरली बता दूं कि आप शोरूम के इस जाल में नहीं फंसे, ठीक है। ये कोई भी चीजें जो है वो लेना मैंडेटरी नहीं है, ये पूरी तरह से customer पे डिपेंड करता है कि वो अगर वो चाहता है तो इनमें से जो भी accessories चाहिए वो ले सकता है, जो भी पॉलिसी चाहिए वो ले सकता है। लेकिन अगर customer को नहीं लेना है तो शोरूम वाले इसके लिए फोर्स नहीं कर सकते हैं। और एज अ customer आपको अपना राइट पता होना चाहिए। आपको अगर नहीं मन है तो आप कोई भी पॉलिसी को नहीं ले, कोई भी accessories को नहीं ले नई बाइक या scooter खरीदते समय। फिर भी अगर आपके साथ ऐसा किया जाए तो मैं आपको बता दूं कि इस तरह के केस में आप दो चीजें कर सकते हो। मैंने पहले भी बताया था, मैं फिर से आपको बताता हूं। सबसे पहले तो आप एक काम करो कि जो शोरूम का मैनेजर है आप उसे कंप्लेन कर दो कि मुझे ये चीजें जबरदस्ती बेची जा रही है। मैं आपको बता दूं कि ये मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको बता रहा हूं। मैंने HONDA में, BAJAJ में एज अ वर्कशॉप मैनेजर काम किया है और इन चीजों की मुझे प्रैक्टिकल नॉलेज भी है। तो आप अगर मैनेजर को कंप्लेन करते हो तो चांसेस है कि जो आपका ये जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। फिर भी अगर मैनेजर के बोलने से काम नहीं चले तो अभी आपको स्क्रीन पे अलग अलग टू व्हीलर मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज के Toll Free Number दिखाई दे रहे हैं। मैं आपको यह क्लियर कर दूं कि जितने भी नंबर है वो शोरूम या सर्विस सेंटर या कोई डीलरशिप का नंबर नहीं है, डायरेक्ट कंपनी का नंबर है। ये सारे नंबर्स मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। तो सिंपली आप इन नंबर्स में कॉल करके कंपनी को बता दो कि ये डीलरशिप में मुझे ये दिक्कत आ रही है, इन चीजों के लिए मुझे पैसे देने को कहा जा रहा है। तो इस तरह से भी आपका प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगा। तो एज अ customer ये बहुत बेसिक बातें हैं, लेकिन अक्सर मुझे लोग मैसेज वगैरह करते हैं और इसके बारे में पूछते हैं। तो उम्मीद है कि आज के इस वीडियो से आपको इसके बारे में अच्छी जानकारी मिल गई होगी। और कभी भी अगर आपको मन नहीं है, अगर आपके पास पैसा नहीं है, तो आप जबरदस्ती इन चीजों को नहीं खरीदे, और अगर खरीदना चाहते हो तो खरीद भी सकते हो। तो उम्मीद है कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.